हेलो एवरीवन, सो इस वीडियो में बात करेंगे zensar के इंटरव्यू क्वेश्चंस के बारे में और जो मैं इसमें क्वेश्चंस बताऊंगा जनरली वही क्वेश्चन पूछे जाते हैं और मेरे हिसाब से इससे ऊपर नहीं पूछे जाएंगे। अगर आप बस ये क्वेश्चंस प्रिपेयर करके जाएंगे आपका काफ़ी सही इंटरव्यू निकल जाएगा zensar का, ठीक है। तो जो सबसे कॉमन क्वेश्चंस हैं जो पूछे जाते हैं zensar में, रिपीटेडली पूछे जाते हैं और यही पूछे जाते हैं मैं तो कहूँगा। तो मैं आपको बताता हूँ कि क्या करना है आपको, कैसे इसका इंटरव्यू निकालोगे। तो बेसिकली इसमें दो इंटरव्यूज होते हैं जब आप अपने ऑनलाइन टेस्ट को क्लियर कर लेते हो। पहले होगा आपका एक टेक्निकल इंटरव्यू और फिर उसके बाद होता है आपका एक HR interview, ठीक है। सो टेक्निकल इंटरव्यू की सबसे पहले बात करूंगा, फिर करूंगा HR interview की, ठीक है। तो टेक्निकल इंटरव्यू में आपको करना क्या है, सबसे पहले आपने एक अपना सीवी सबमिट किया होगा, ठीक है। उस सीवी में आपने क्या-क्या मेंशन किया होगा और वो भी मैं आपको बता दूंगा कि प्रिपेयर कैसे करना है। सीवी में आपने मेंशन किए होंगे अपने कुछ प्रोजेक्ट्स, ठीक है, कोई अपनी लैंग्वेज मेंशन करी होगी, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, ठीक है, सी, सी प्लस प्लस, जावा, कुछ तो मेंशन किया ही होगा, है ना। ज़्यादा से ज़्यादा आपने अपनी एसक्यूएल मेंशन करी होगी, ठीक है। अगर आपने कोई इंटर्नशिप प्रिपेयर करी है तो आपने कोई, अगर आपने इंटर्नशिप वगैरह करी है तो आपने वो मेंशन किया होगा, ठीक है। बस इससे ज़्यादा आपने थोड़ा बहुत जो भी उसमें सीवी में मेंशन किया होगा वो आपका ज़्यादा मैटर करता नहीं है, क्योंकि क्वेश्चन इन्हीं से पूछे जाने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आता हूँ प्रोजेक्ट्स पे। प्रोजेक्ट्स पे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, इसके लिए एक ऑलरेडी वीडियो मैंने बना रखी है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल रही होगी। उसमें लिखा होगा how to prepare for project, ऐसा कुछ करके आपको डिस्क्रिप्शन में जाके चेक करना। एक एक क्वेश्चन मैंने बताया कि प्रोजेक्ट के लिए कैसे क्वेश्चंस आपको प्रिपेयर करने होते हैं, क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो प्रोजेक्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस जानने के लिए उस वीडियो को आप चेकआउट कर सकते हो, ठीक है। तो ये वाला सेक्शन आपका डन करवा दिया। Language C, C plus plus, Java, इसमें आपको क्या प्रिपेयर करना है, इसमें आपको सबसे ज़्यादा जो प्रिपेयर करना है, काफ़ी कम चांस है कि वो आपसे कुछ कोड लिखवाएंगे। हो सकता है लिखवा दे कोई छोटा मोटा कोड, जैसे कि जीसीडी का कोड हो गया, फिबोनाची का कोड हो गया, तो इस टाइप का कोड हो सकता है आपसे लिखवा लें, लेकिन चांसेस कम है। आपसे करेंगे क्या, वो आपसे पूछेंगे ऊप्स कॉन्सेप्ट, ठीक है, ऊप्स। अब ऊप्स मतलब होता है ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग। अब इसको आप प्रिपेयर कैसे करोगे, इसके लिए मल्टीपल चीज़ें हैं, आप काफ़ी सारे रिसोर्स फॉलो कर सकते हो। मैं कहूँगा आप जावा टी पॉइंट से पढ़ सकते हो, ठीक है। जावा टी पॉइंट एक साइट है, अब आप जाओगे जब जावा टी पॉइंट पे तो आपको पूरा ऊप्स का डॉक्यूमेंटेशन मिल जाएगा, काफ़ी क्रिस्प और अच्छी नॉलेज है वहाँ पे, वहाँ से आप जाके प्रिपेयर कर सकते हो। आप जी एफ जी यानी गीक्स फॉर गीक्स से जाके भी प्रिपेयर कर सकते हो। आपको ऊप्स में हर चीज़ें पढ़नी है, क्या होता है, डेफिनेशंस पढ़नी है खासकर, मतलब थ्योरेटिकली अच्छे से पढ़ना है, एब्स्ट्रैक्ट क्लास क्या होती है, पॉलीमॉर्फिज्म क्या होता है, ऊप्स के चार पिलर क्या होते हैं, एनकैप्सुलेशन क्या होता है, ठीक, ये सब आपको पता होना चाहिए। कंस्ट्रक्टर, डिस्ट्रक्टर, वर्चुअल, वर्चुअल डिस्ट्रक्टर सब पता होना चाहिए आपको, जो भी चीज़ें होती हैं, ठीक है। और वर्चुअल कीवर्ड क्या होता है, ये सब, ठीक है। अगर जावा आपने मेंशन करी है, सुपर क्या होता है, ये सब आपको पता होना चाहिए, राइट। तो ये सब चीज़ें अगर आपको डेफिनेशंस पता है, आप ये समझो आपका 50 टू 60% इंटरव्यू तो निकल ही जाएगा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाता खास, ठीक है।
हो सकता है एसक्यूएल की कुछ बेसिक चीज़ें पूछ ली जाएँ तो एसक्यूएल आप थोड़ी बहुत पढ़ के जा सकते हैं। जैसे एसक्यूएल में आपको पता होना चाहिए कि छोटी मोटी क्वेरी कैसे लिखते हैं, टेबल्स को जॉइंस कैसे करते हैं, डेटा फेचिंग कैसे करते हैं, ठीक है, ये सब छोटी मोटी चीज़ें आप पढ़ के जा सकते हैं। और आप अगर आपने कोई इंटर्नशिप करी है तो इंटर्नशिप में आपने क्या वर्क किया था वो वर्क आपको पता होना चाहिए, ठीक है। उस वर्क से आपने क्या सीखा, खासकर आप लीडरशिप वीडरशिप थोड़ा बहुत बोल देना कि लीडरशिप मैंने सीखी है, टीम मेंबर बना था मैंने, टीम में काम करना सीखा, ऐसा कुछ, ठीक है। इतने से आपका काम हो जाएगा। तो ये ज़्यादा कुछ खास होता नहीं है, ठीक है। इसके अलावा आपसे कुछ बिहेवियर टाइप के क्वेश्चन पूछे भी जा सकते हैं, जो बेसिकली एचआर में, में बिहेवियर ही पूछे जाते हैं, ठीक है। और टेक में भी पूछे जा सकते हैं, छोटा मोटा कोई पजल पूछा जा सकता है, बहुत ही सिंपल सा। तो इसके लिए आपको प्रिपेयर रहना चाहिए। और बेस्ड अपॉन योर सीवी इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा, इतना ही पूछा जाता है। काफ़ी ईजी इंटरव्यू इसका होता है। HR interview के लिए आपको क्या करना है, एक डिस्क्रिप्शन में लिंक होगी Faq in HR ऐसा कुछ करके, या HR Round करके ऐसा कुछ डिस्क्रिप्शन में लिंक आ रही होगी, उसमें एक पीडीएफ बनाई हुई है और उस पीडीएफ में सारे आंसर्स भी हैं एचआर क्वेश्चन के। तो आपको बस जाके वो पीडीएफ को डाउनलोड करके क्वेश्चंस याद कर लेने हैं, आपका काम हो जाएगा HR interview का। बस this is the whole interview process. अब बताओ इससे ज़्यादा आपको क्या चाहिए? सारे रिसोर्स मैंने बता दिए आपको, पीडीएफ भी दो की हैं, प्रोजेक्ट के लिए वीडियो बना रखी है, ये सब मैंने आपको बता दिया क्या पढ़ के जाना है। इससे आपका इंटरव्यू क्लियर हो जाएगा। So thank you so much for watching this video.